नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GURUDEV ASTROLOGY में। तो तुला राशि वालों, हो जाऊं सावधान, यह देवता आपसे नाराज है। आखिर क्या गलती हुई है आपसे? आज वीडियो अंत तक देखना वरना बर्बादी रुक नहीं पाएगी, क्योंकि अब समय आ चुका है जिंदगी में बदलाव का। अगर आज भी यह गलती नहीं छोड़ी तो दुश्मन अपने टोने टोटके में सफल हो जाएगा और आपकी जिंदगी नरक बना देगा। आखिर देवता आपसे नाराज क्यों हो गए हैं? वीडियो में पूरी सच्चाई बताने वाले हैं, शुरू से लेकर अंत तक देखें। सबसे पहले भोले बाबा के सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय श्री महाकाल जरूर लिखे। इस दुनिया में ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसके जीवन में कोई समस्या न हो। हर कोई अपनी समस्या का समाधान ढूंढ रहा है, फिर चाहे वह समस्या पैसों की हो, गरीबी की हो, या फिर व्यापार, नौकरी, बुक तथा आशा की साथी, काम धंधे या पारिवारिक क्लेश की हो, लेकिन चारों तरफ केवल अशांति फैली है। आखिर ऐसा क्यों? क्या आप इसके पीछे का कारण जानते हैं? दोस्तों, जैसे जैसे समय बीत रहा है, कलयुग बढ़ता जा रहा है। इस बढ़ते कलयुग के साथ इंसान की भगवान में यानी देवताओं में रुचि कम हो रही है। आखिर आप खुद अपने आप से सवाल करिएगा, आखिरी बार आप मंदिर कब गए थे? आखिरी बार किसी मंदिर की आरती को आपने कब ज्वाइन किया था? क्योंकि जमाना जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, पैसा कमाने की होड़ हम सबको परेशान कर रही है। अगर जाने अनजाने में माता पिता के कहने पर, अपनी पत्नी के कहने पर या दोस्तों के साथ हम मंदिर चल भी जाते हैं, तो मन में केवल काम धंधे की चिंता सताती रहती है या मोह माया का आकर्षण हमें ध्यान को केंद्रित नहीं करने देता, जिस वजह से ना तो भगवान की कृपा मिल पाती है और ना देवताओं का आशीर्वाद। यही कारण है दोस्तों, पिछले कुछ समय से आपकी जिंदगी अचानक ठहर सी गई है। आपको नहीं समझ आ रहा आप आखिर आगे क्या करें। आप असमंजस की स्थिति में फंस चुके हैं। आपकी स्थिति बहुत ज्यादा दयनीय है। आपके घर वाले आपकी बात नहीं समझते हैं। आप उन्हें हर प्रकार की खुशी देना चाहते हैं। आप उनके लिए जी तोड़ मेहनत भी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वह आपकी बात को नहीं समझते हैं। लेकिन दोस्तों, आखिर इसके पीछे क्या कारण है? आज की वीडियो आपके लिए खास बनाई गई है। इस वीडियो को नजरअंदाज मत करना। आज के इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना, क्योंकि दिल से दिल की बात आज हम करने वाले हैं। गुरुजी ने यह वीडियो खास तौर पर इसलिए बनाई है क्योंकि जिंदगी की भागदौड़ में लोग भगवान से दूर होते जा रहे हैं, बिलखते जा रहे हैं, जिस वजह से देवताओं की कृपा से वंचित हो जाते हैं और जो सफलता उनके हक की है वह भी उन्हें नहीं मिल पाती।
क्योंकि जब देवता इंसान से दूर जाते हैं, जब देवताओं की नाराजगी इंसान में हो जाती है तो उसके ऊपर भूत प्रेत, टोना टोटका, तांत्रिक क्रिया यह सब असर करने लगते हैं और बाद में वह पूरी तरह से बर्बादी के दलदल में फंस जाता है। क्योंकि दोस्तों, आपने इस दुनिया में बहुत व्यवहार कमाया है, बहुत पहचान बनाई है, लोग आपका सम्मान भी करते हैं, लेकिन इतना ध्यान रखिएगा, जब आप बुरे समय में होंगे तो कोई आपका हाल पूछने भी नहीं आएगा। यह जो दुनिया के लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, यह आपको बीच मझधार में छोड़कर चले जाएंगे। वह आपको इस दुनिया की काली सच्चाई पता चलेगी कि आखिर कौन अपना है और कौन पराया। इसलिए दोस्तों, हम आपको बहुत गंभीर जानकारी दे रहे हैं, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना। मानव का जो जीवन हमको मिला है, यह दो कारणों की वजह से मिला है। बहुत ध्यान से दोनों कारण सुनना, आपकी जिंदगी को एक नया मार्ग मिलेगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। पहला कारण होता है दोस्तों, भोगने के लिए। भोगने का क्या मतलब होता है? सहना, दुख भोगना, कष्ट भोगना, यानी कष्ट को प्राप्त करना। अगर हमने मानव रूप में इस धरा पर जन्म लिया है तो सबसे पहली शर्त ही यही है कि उसे कष्ट भोगना पड़ेंगे। आपके जीवन में दुख है, परेशानियां हैं, चिंताएं हैं, कर्ज है और बेरोजगारी है, तो यह कष्ट ही तो है और इन कष्टों को आप भोग रहे हैं। यानी पहला कारण आप सार्थक कर रहे हैं। आपके जीवन में तरह तरह की दुविधाएं रोज आती होंगी, समस्याएं रोज आती होंगी। कोई इंसान ऐसा नहीं है जिसके जीवन में तकलीफ नहीं है। तो पहला कारण हम सभी सार्थक कर रहे हैं। जो बताया गया है मानव जन्म मिलने का पहला कारण भोगना, वह तो हमारे साथ रोज हो रहा है। लेकिन क्या दूसरा कारण सार्थक हो रहा है? दूसरा कारण है दोस्तों भजना। भजना यानी भगवान का नाम जप करना, भगवान का कीर्तन करना, भगवान का भजन गाना, भगवान को नित्य प्रतिपल अपने मन में याद करना। हो सके तो प्रभु श्री राम का नाम लीजिए, सीताराम सीताराम सीताराम, या फिर आप राधा रानी का नाम लीजिए, राधे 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 राधे, या फिर जय श्री कृष्ण जय श्री कृष्ण। भोले बाबा का नाम लीजिए तो इसे कहते हैं नाम जप करना। अब इसका प्रभाव जरा जानिएगा, आगे वीडियो में बताने जा रहे हैं इसके प्रभाव से होता क्या है। जब हम लगातार नाम जप करते हैं, निरंतर भगवान का स्मरण करते हैं, भगवान का नाम लेते हैं, तो दोस्तों हमारे पापों का क्षय होता है, हमारे पाप कटते हैं। साथ ही साथ पिछले जन्म में हमने क्या किया था वह हम नहीं जानते। हो सकता है बुरे कर्म किए हो, हो सकता है अच्छे कर्म किए हो, लेकिन अगर हमने पिछले जन्म में अच्छे कर्म किए होते तो इस जन्म में हमें सुखी सुख प्राप्त होता, लेकिन हमें तो दुख मिल रहा है।
इसका सीधा मतलब है कि पिछले जन्म के हमारे कर्मों में गड़बड़ है। तो जो दूसरा कारण होता है मानव जीवन का, वह होता है भजना, भगवान का नाम जप करना। जब आप उस कारण को सार्थक बनाएंगे तो आपके पिछले जन्म के पाप सारे कट जाएंगे और आपके जीवन में सुख आने की शुरुआत हो जाएगी। बहुत बड़ी बात हमने आपको बता दिए हैं, यहीं से आपके सुख की शुरुआत होने वाली है। बात को अगर आप समझ जाएंगे तो आपका बेड़ा पार है, लेकिन नजरअंदाज कर देंगे तो आपकी जिंदगी में जो चल रहा है वह वैसा ही चलता रहेगा। वह चीजें कभी नहीं सुलझने वाली। आपको ऐसा लगेगा आने वाले कल में सब कुछ सही हो जाएगा, लेकिन दोस्तों जब तक आप भगवान से नहीं जुड़ेंगे, जब तक आप नाम जाप से नहीं जुड़ेंगे, तब तक देवताओं की कृपा आपको कैसे प्राप्त होगी? आपको चाहिए कि अब आप हर कीमत पर देवताओं की कृपा प्राप्त करने पर ध्यान दें, क्योंकि पिछले कुछ समय से आपकी जिंदगी में ढेर सारी परेशानियां चल रही हैं, जैसे कि आपका काम में मन नहीं लगता है, मेहनत तो आप बहुत करते हैं लेकिन घर में पैसा नहीं बचता है, आपके घर पर अचानक से नकारात्मक पक्षी आने लगे हैं, जैसे चमगादड़ हो गया, मकड़ी के बहुत सारे जाले हो गए, साथ ही साथ बहुत प्रयास करने के बावजूद आपका कैरियर नहीं बन पा रहा, नौकरी नहीं लग पा रही, तो यह देवताओं की नाराजगी का एक संकेत है। इतना ध्यान रखिएगा तो दर दर भटकना नहीं है, ज्यादा किसी के चक्कर में पड़ना नहीं है। हम जो आगे वीडियो में आपको सावधानियां बता रहे हैं उनका पालन आपको करना है। अगर इन बातों का ध्यान आप रखेंगे तो फिर देवताओं की कृपा आपको मिलेगी और मिलती रहेगी, कभी उनकी नाराजगी नहीं होगी और उनकी नाराजगी से कभी आपके काम नहीं बिगड़ेंगे। तो वीडियो के साथ बिल्कुल अंत तक बने रहे। सबसे पहली गलती दोस्तों, आप क्या करते हैं? आप अपने जीवन में जो कुछ हो रहा होता है उसका श्रेय खुद लेना चाहते हैं। आपको ऐसा लगता है अगर यह काम हुआ है तो वह मैंने किया है, अगर मेरे पास पैसा आया है तो वह मैंने कमाया है, अगर मैंने कोई कार्यक्रम किया है तो मैंने पैसा लगाकर किया है, अगर मैंने घर बनाया है तो वह मैंने बनाया है। लेकिन वास्तविकता में हमें इस तरह का अहम नहीं पालना चाहिए। उसी इंसान को देवताओं की कृपा प्राप्त होती है जो हमेशा अपने हर कार्य को भगवान का कार्य मानता है, जो यह कहता है कि मेरे जीवन में जो सुख आए हैं, जो परिवर्तन आए हैं, जो अच्छा हुआ है, वह सब देवताओं की कृपा है, भगवान की कृपा है। मैं करने वाला कौन होता हूं, यह तो सब मुझे अपने भगवान ने दिया है, क्योंकि कर्ता भी शिव है और कारक भी शिव है। आप केवल निमित्त मात्र हैं, हम केवल उस ऊपर वाले के हाथों की कठपुतलियां हैं। वह हमें जैसा चाहते हैं वैसा नचाते हैं।
लेकिन मानव इतना ज्यादा मोह माया में ग्रसित हो जाता है कि वह पगला जाता है। उसे ऐसा लगता है मैं सब कुछ कर रहा हूं, और उसकी यही गलती उसके डूबने का, बर्बादी का सबसे बड़ा कारण बनती है। इसीलिए दोस्तों, जीवन में इतना ध्यान रखिए कि सब कुछ आप नहीं कर रहे हैं, आपसे करवाया जा रहा है और करवाने वाला वह परमात्मा है। तैंतीस कोटि देवता है और वही आपका काम बना भी रहे हैं और बिगाड़ भी रहे हैं। आगे वीडियो में अगली गलती बताएंगे, जरा ध्यान से सुनिएगा। गलती है दोस्तों, कलयुग के इस दौर में मंदिर से, भजन से, कीर्तन से या भगवान के नाम से दूर हो जाना। देखिए, कलयुग के इस दौर में सबसे बढ़िया एक काम है और वह है आप भगवान को बहुत जल्दी पा सकते हैं। सतयुग, द्वापर युग, त्रेता युग, इनके मुकाबले कलयुग बहुत आसान माध्यम है भगवान को प्राप्त करने का, जिसमें आप बस नाम जप करके भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इंसान तो पैसा कमाने में इतना पागल हो जाता है कि भगवान के मंदिर जाने की फुर्सत उसे नहीं होती। तो आप इतना ध्यान रखिए, जिस परमात्मा ने आपको बनाया है उस परमात्मा के लिए अगर आप दो मिनट पांच मिनट नहीं निकालेंगे तो वे तो आपसे नाराज होंगे ही। कई बार लोग अपने कुलदेवी या कुल देवता का ध्यान नहीं करते, अपने पितृ देवता का ध्यान नहीं करते। अब जो आपके पीढ़ी दर पीढ़ी वंशज रहे हैं, जो आपकी कुल की देवी रही है, आप उनका सम्मान नहीं करेंगे, आप उन्हें याद नहीं करेंगे तो वे तो आपसे नाराज होंगे ही। इसलिए बहुत ध्यान से और बहुत गंभीरता से हमारी आगे की बात को सुनिएगा। हम आपको क्या कहना चाहते हैं, आप अपना काम करिए, आप जी तोड़ मेहनत करिए, भर भर कर पैसा कमाएं, लेकिन दिन में 10 मिनट, 15 मिनट या हो सके तो 30 मिनट भगवान को समर्पित करिए। आप उनके मंदिर जाइए यह और वहां आसन लगाकर भगवान का नाम बोलिए, नाम जाप करिए। मंदिर आप नहीं जा सकते तो अपने घर में जो मंदिर बना हुआ है वही भगवान के सामने बैठ करके 108 बार राम नाम का जाप कर लिया, राधे नाम का जाप कर लिया, कुलदेवी देवता को याद कर लिया, पितृ देवता को याद कर लिया। बहुत बड़ा प्रभाव इससे आपके जीवन पर पड़ता है, क्योंकि दोस्तों आपके जीवन में जो परेशानियां चल रही हैं वह देवताओं की नाराजगी की वजह से चल रही है, और अगर समय रहते आपने उसमें सुधार नहीं किया तो जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगी और आपने जो सोचा था वह सारे सपनों से आप पीछे रह जाएंगे। आप जिसे पाना चाहते थे वह चीज आप कभी नहीं पा पाएंगे, क्योंकि हमें देवताओं की कृपा की जरूरत होती है और उनके सानिध्य में ही हम अपने सपनों को पूरा कर पाते हैं। लेकिन अगर आप मंदिर नहीं जाएंगे उनका नाम नहीं लेंगे, उन्हें याद नहीं करेंगे, भुला देंगे, तो यह आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल साबित होने वाली है। अब दोस्तों तीसरी गलती क्या है? अक्सर हम लोगों की देखा देखी करके गलत दिशा में मुड़ जाते हैं। जैसे कि हमारे दोस्त अगर मांस मदिरा का सेवन कर रहे हैं तो धीरे धीरे हम भी मांस मदिरा का सेवन शुरू कर देते हैं। जबकि शास्त्र में खास तौर पर गरुड़ पुराण में यह लिखा गया है कि अगर आप इस तरह से मांसाहार करते हैं, इस तरह से मदिरा पान करते हैं, बेसुध हो जाते हैं, परिवार में लड़ाई झगड़ा उस कारण करते हैं, बीवी बच्चों पर अत्याचार करते हैं, तो आपको घोर नरक की प्राप्ति होती है। ऐसे इंसान के ऊपर कभी देवी शक्तियां मेहरबान नहीं होती, ऐसे इंसान के ऊपर कभी देवताओं की कृपा नहीं होती। ऐसा इंसान अपने स्वार्थ के लिए यह सब चीजों का सेवन करता है और बाद में दर दर की ठोकरें खाता है। बहुत गंभीर बात हमने आपको बताई है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, वरना आपके जीवन में इसी तरह मुसीबतें आती रहेगी और आप उससे बाहर भी नहीं निकल पाओगे। तो नियम बना लीजिए तुरंत कि हमें मांस और मदिरा का सेवन नहीं करना है, तामसिक भोजन से पूरी तरह दूरी बना लेनी है अगर हमें देवताओं की कृपा प्राप्त करनी है तो। इसके बाद दोस्तों तीसरी गलती हम आपको बता चुके हैं और अब अंतिम गलती बताने जा रहे हैं। अंतिम गलती यह है दोस्तों कि घर में मौजूद माता पिता की इज्जत या सम्मान नहीं करना। देखिए, मंदिर में मौजूद भगवान तो बहुत बाद में है, सबसे पहले भगवान आपके घर में मौजूद है। जब कोई इंसान अपने माता पिता पर अत्याचार करता है, अपने माता पिता की इज्जत नहीं करता, उन्हें महत्व नहीं देता, चार जनों के बीच में उनका अपमान कर देता है या उन्हें समय नहीं देता है, उनकी आत्मा अंदर से जल रही होती है। ऐसे इंसान के ऊपर भी कभी देवताओं की कृपा नहीं होती। ऐसे इंसान से भी देवता हमेशा नाराज रहते हैं। इसलिए दोस्तों मंदिर में जाकर भगवान की पूजा करिए, वह बहुत अच्छी बात है, लेकिन सबसे पहले घर में मौजूद भगवान को पूजना शुरू करिए, मंदिर जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर आपको यह बात पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लिखें। अब दोस्तों हमने यह सारी गलतियां करना अगर छोड़ दिया तो सामान्य सी बात है, हमें देवताओं की कृपा मिलने लग जाएगी। जो देवता, जो कुल देवता या जो भी पितृ देवता नाराज थे, वे अपनी नाराजगी आपसे दूर कर लेंगे। आपको समय समय पर उनके निमित्त दान भी करते रहना है, इतना भी ध्यान रखें। अब अगर देवताओं की कृपा आपको मिल गई तो आपकी जिंदगी में क्या परिवर्तन होंगे, जरा वो आप ध्यान से सुनिएगा। आगे वीडियो अब सकारात्मक होने वाली है, आपके चेहरे पर स्माइल लाने वाली है। बहुत ध्यान से वीडियो को सुनिएगा। आपके वो काम जो बनते बनते बिगड़ जाया करते थे। देखिए, हर इंसान इस दुनिया में मेहनत करता है, लेकिन मेहनत का परिणाम हर किसी को नहीं मिलता।
का परिणाम केवल उसे मिलता है जो मेहनत के साथ साथ अच्छा भाग्य प्रतिशत रखता है। आपने राशिफल सुना होगा। जब हम हमारा राशिफल सुनते हैं तो हमें अंत में पता चलता है हमारा भाग्य प्रतिशत कितना है। तो यह भाग्य प्रतिशत अगर पचासी से लेकर के 95 में होता है तो बहुत अच्छा रहता है। इंसान के ऊपर जब देवताओं की कृपा होती है, नवग्रह का संतुलन सही होता है। साथ ही साथ जब उसके जीवन में ध्यान दीजिएगा, देवगुरु बृहस्पति मेहरबान होते हैं तो उसका भाग्य प्रतिशत एकदम से छलांग मारता है, एकदम से बढ़ता है। अब वह मेहनत करेगा तो कम मेहनत में ही अच्छे परिणाम उसे मिलने लग जाएंगे। यानी देवताओं की कृपा अगर उसके ऊपर हो गई, देवताओं की नाराजगी अगर उसके ऊपर से दूर हो गई, तो आप समझिए कितना सारा फायदा है। आप मेहनत करेंगे, आपको जल्दी परिणाम मिलेंगे। परिणाम प्राप्त करने के बाद जब आप दूसरे काम में जाएंगे, वहां भी जल्दी सफलता हासिल कर लेंगे, तो मौके कितने सारे बनने वाले हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगर कोई विद्यार्थी है जिसका पढ़ाई में मन नहीं लगता था, हर तरह की कोशिश कर ली, ध्यान भटकता बहुत ज्यादा था, कई बार फेल हो गए और चिंता के मारे परेशान हैं, तो देवताओं की कृपा मिलने पर इंसान को मानसिक एकाग्रता प्राप्त होती है। उसका ध्यान बहुत जल्दी भंग नहीं होता, उसे एक संपूर्ण लक्ष्य की प्राप्ति होती है और वह अपने करियर में, अपने भविष्य में सफलता के कीर्तिमान स्थापित करता है। यह भी बात बिल्कुल सत्य है और सटीक है। साथ ही साथ दोस्तों, जब देवताओं की कृपा होती है हमारे घर पर, तब इंसान के जीवन में सकारात्मकता आना शुरू हो जाती है। वे पति पत्नी जो रात दिन लड़ाई झगड़ा करते थे, अचानक एक दूसरे की परवाह करने लगते हैं, एक दूसरे की चिंता करने लगते हैं, एक दूसरे को प्यार भरे बोल बोलने लगते हैं और एक दूसरे का आदर सम्मान करने लगते हैं। और यही जीवन में जरूरी है, क्योंकि दोस्तों, दाम्पत्य जीवन हमारे जिंदगी की एक ऐसी गाड़ी है जो पटरी पर सही ढंग से चलनी चाहिए। अगर एक पहिया इधर का उधर हुआ तो पूरी गाड़ी उल्टी हो जाती है। तो आपके जीवन में भी अगर दाम्पत्य जीवन से जुड़ी समस्याएं थीं तो देवताओं की नाराजगी है, जरा ध्यान दीजिए। और देवताओं की कृपा जब मिलेगी तो दाम्पत्य सुख आपको मिलेगा, संतान सुख आपको मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों, व्यापारियों को जबरदस्त मुनाफा होगा, नई नई डील, नए नए ऑफर उन्हें मिलेंगे। और नौकरी पेशा इंसान को सालों से अगर तरक्की नहीं मिल रही थी तो देवताओं की कृपा की वजह से उसे तरक्की भी मिलने लगेगी। अब सबसे बढ़िया उसके जीवन में क्या होता है, जरा ध्यान दीजिएगा। कई लोगों के ऊपर ऊपरी हवा, भूत प्रेत बाधा, टोना टोटका हावी हो जाता है। अगर उस इंसान के ऊपर देवताओं की कृपा है, हनुमान जी की कृपा है, तो सामान्य सी बात है, कोई बुरी शक्ति उसे छू भी नहीं सकती, क्योंकि आज दादरी हनुमान चालीसा में हमें यह पंक्ति देखने को मिलती है, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। यानी जो इंसान बालाजी महाराज का भक्त है, जिसके ऊपर हनुमान जी महाराज की कृपा है, वह व्यक्ति ना तो दुखी हो सकता है, ना तो कोई अला बला या टोना टोटका उसका बाल उखाए भी बांका नहीं कर सकता है। बहुत बड़ी और बहुत गंभीर जानकारी आपको प्रदान की है।